Hello everyone, welcome to IFAS। तो कैसे हो सब लोग? आज को लिए ऑलरेडी आपको पता है कि ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने कल IFAS App में डाला हुआ था, तो आज देख लेते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या होने वाला है। ठीक है, तो बहुत लोगों ने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया हुआ है, तो देखते हैं जो जिन्होंने भी अटेम्प्ट किया हुआ है उनका कंसेप्ट आपका यहाँ सही है या नहीं, वो यहाँ देख लेते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है देखो, क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि which among the following is an are aroma anti aromatic. मतलब वो बोल रहा है कि एंटी एरोमेटिसिटी कौन से इसमें दिया हुआ है जिसमें एंटी एरोमेटिक आपका दिया हुआ है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ आपको दिया हुआ है, लेकिन इसके पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा एरोमेटिक होता है और कौन सा एंटी एरोमेटिक होता है। तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए हुकेल रूल। अब हुकेल रूल क्या है वो समझ लेते हैं। हुकेल रूल आपका वो बताता है जिस जहाँ से आप क्या कर सकते हो, just a minute, Huckel rule आपका वो बताता है जहाँ से आप aromaticity and anti aromaticity define कर सकते हो। कैसे? तो एक सपोज मैंने लिख दिया एरोमेटिक और यहाँ पे सपोज मैंने लिख, एक काम कर देते हैं, यहाँ पे एक एक ही लिख देते हैं। जैसे हुकेल रूल क्या है, तो आप आपका जो भी कंपाउंड होगा वो आपका साइक्लिक होना चाहिए, ठीक है, साइक्लिक होना चाहिए। सेकेंड आपका वो प्लेनर होना चाहिए, ठीक है, प्लेनर होना चाहिए। फिर आपका है कॉन्जुगेटेड होना चाहिए, कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स होने चाहिए, ठीक है, conjugated double bonds. Conjugated double bonds का मतलब जो ईच ईच कार्बन एटम होगा आपका, जो भी सेंटर होगा, नहीं बल का, का, बस ऐसा नहीं कि कार्बन एटम ही होगा, नाइट्रोजन हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, तो जो भी आपका एटम होगा वो आपका एस पी टू हाइब्रिडाइज होना चाहिए, ठीक है, एस पी टू हाइब्रिडाइज होना चाहिए, ठीक है। अब एस पी टू हाइब्रिडाइज होने के बाद कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड हो गया, फिर इसके बाद फिर आपका आ जाता है साइक्लिक हो गया, प्लेनर हो गया, कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स हो गया। इसके बाद दो फैक्टर्स आते हैं, तो आप बोलते हो हुकेल रूल क्या है। एक तो वो क्या हो सकता है, four n plus two pi electrons possess कर सकता है, अदरवाइज वो four n pi electrons possess कर सकता है, ठीक है। अब यहाँ एन क्या हो सकता है, एन हो सकता है जीरो वन टू थ्री, ठीक है, दोनों के केस में। तो अगर वो four n plus two pi electrons possess करता है तो वो हो जाएगा एरोमेटिक, वो क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हो जाएगा। और अगर वो four n pi electrons possess करता है तो वो हो जाएगा एंटी एरोमेटिक, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो देखना है कि साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, सभी जो एटम्स है वो आपके कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स मतलब साइक्लाइजेशन होना चाहिए, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होना चाहिए, और उसमें आपको सिर्फ देखना है कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। तो अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस कैटेगरी में आते हैं तो हो जाएगा एरोमेटिक, अगर इस कैटेगरी में आते हैं तो हो जाएगा एंटी एरोमेटिक। तो अब क्या कर लेते हैं, सभी हम स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं, क्या स्ट्रक्चर आपको दिया हुआ है, ठीक है। कंसेप्ट आपका है हुकेल रूल। स्ट्रक्चर क्या है देखो, पहले दिया हुआ है साइक्लोपेंटानाइन एनायन दिया हुआ है।
ठीक है, एनायन दिया हुआ है। फिर क्या है, फिर आपको दिया हुआ है पॉजिटिव, ओके, फिर आपको दिया हुआ है पॉजिटिव, फिर है आपके पास निगेटिव, राइट, पॉजिटिव है और फिर ओके, यहाँ पे पॉजिटिव है और फिर अगर आप देखोगे वन टू थ्री और ये पॉजिटिव है, ठीक है, तो ये आपको दिया हुआ है और उसमें से आपको देखो क्या निकालना है, एंटी एरोमेटिक निकालना है, ठीक है, एंटी एरोमेटिक निकालना है। ऑप्शंस दिए हुए हैं first, second, second, third, fourth और fourth only and second only, हम निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे एक तो साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन भी हो सकता है। कैसे, कैसे हो सकता है ये, ठीक है, कॉन्जुगेशन हो सकता है। ईच कार्बन एटम आपका एस पी टू हाइब्रिडाइज है, ठीक है, तो हुकेल रूल में ये आ सकता है। अब देखते हैं एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक। तो एरोमेटिक होने के लिए one two three four five six, six pi electrons है और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स आपके किस कैटेगरी में आते हैं, four n plus two pi electrons में, जब आप n is equals to one put करते हैं तो ये हो जाएगा एरोमेटिक, ठीक है, ये हो जाएगा एरोमेटिक। तो फर्स्ट तो आपका नहीं है एंटी एरोमेटिक, ठीक है। आप सेकंड देखो, सेकंड में अगर आप देखोगे तो ये क्या है, ये आपका साइक्लिक है, प्लेनार है, कॉन्जुगेशन भी हो सकता है, पॉजिटिव चार्ज है लेकिन हो सकता है कॉन्जुगेशन, क्योंकि इसमें अगर आप देखोगे तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, तो कॉन्जुगेशन है। Each carbon atom S P two hybridize है, ठीक है, तो ये तो हो गया। अब इसके बाद देखो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स है, one two three four, four pi electrons है, तो बस आपका आ गया है। फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स मतलब फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स में आएगा और ये क्या है आपका एंटी एरोमेटिक का कंडीशन है, तो मतलब सेकंड आपका यहाँ एंटी एरोमेटिक आ रहा है, ठीक है, सेकंड तो आ गया। अब देख थर्ड वाला, थर्ड में अगर आप देखोगे तो ये कार्बन एटम अगर आप देखोगे एस पी थ्री है, ये कार्बन एटम अगर आप देखोगे एस पी थ्री है और हमारे हुकेल रूल के डेफिनेशन में क्या है आपका एस पी टू होना चाहिए, ये क्या हो जाएगा आपका नॉन एरोमेटिक हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक, ना एरोमेटिक ना एंटी एरोमेटिक, ये नॉन एरोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। और इसमें अगर आप देखोगे तो ये इसको बोला जाता है ट्रोपोलियम कैटायन, ट्रोपोली, ट्रोपोलियम, ट्रो, ट्रोपोलियम कैटायन, कैटायन, ठीक है। तो ये क्या है आपका, ये आपका होता है साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेटेड है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे प्लेनर कैसे है तो तीन बॉन्ड्स जो है आपके वो प्लेन में आ जाता है, ये पॉजिटिव वाला एक ब्रिज में आ जाता है, ठीक है, लेकिन बॉन्ड तो आपके प्लेनर है, मॉलिक्यूल आपका प्लेनर है और सभी आपके कार्बन एटम्स क्या है एस पी टू हाइब्रिडाइज है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे one two three four five six pi electrons है, क्या आ जाएगा ये एरोमेटिक नेचर का। लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एंटी एरोमेटिक। तो एंटी एरोमेटिक सिर्फ आपका कौन सा है, सेकेंड वाला है, ठीक है, सेकेंड वाला सिर्फ आपका क्या है यहाँ पे एंटी एरोमेटिक, बाकी वाले आपके सभी यहाँ पे एरोमेटिक, एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक। सेकेंड वाला ऑप्शन, तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होने वाला है यहाँ पे, सही होने वाला है। इतना इजी क्वेश्चन है जीओसी से, लेकिन आपको पता होना चाहिए इलेक्ट्रॉन काउंट्स कैसे करता है, कौन से कार्बन एटम्स sp2 है, sp3 है, वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। That's all for today, thank you everyone, happy learning.